Good morning, good afternoon, good evening. ये वीडियो आज बहुत ज़्यादा स्पेशल होने वाली है वर्क फ्रॉम होम कैंडिडेट के लिए। अगर आप एक जॉब की तलाश कर रहे हैं, आप अभी तक अनएम्प्लॉयड हैं और आप चाहते हैं आपको वो जॉब मिले जो परमानेंट वर्क फ्रॉम होम रहे, स्पेशली फॉर फीमेल कैंडिडेट। काफ़ी सारे फीमेल कैंडिडेट के कमेंट्स आए थे और उन्होंने अपने बारे में बताया और उन्होंने डिफ़िकल्टीज़ भी बताई कि सर हमारा आउटडोर जाना इतना पॉसिबल नहीं हो पाता due to lot of reason, but हम वर्क फ्रॉम होम जॉब करना चाहते हैं, अच्छी क्वालिफिकेशन भी है और उसके बाद भी जॉब नहीं मिल रही, तो कोई अच्छी सी जॉब लेके आइए। तो उसी चीज़ों को कंसिडर करा हमारी टीम ने और यहाँ पे आपके लिए one of the best job लेके आए हैं, work from home online tuition. जैसे आप सभी को पता है कि जब कभी हम घर पे बैठ के या अपने लोकल एरिया में बात करते हैं काम करने की, तो ट्यूशन एक ऐसा काम है जो यहाँ पे हम बहुत ईजिली कर पाते हैं और अच्छा पे आउट भी मिलता है। बट हर जगह हर टाइप के कैंडिडेट अवेलेबल नहीं होते। तो यहाँ पे आप ऑनलाइन ट्यूशन कर सकते हैं, कंपनी आपको स्टूडेंट ला के देगी, जस्ट आपको उन स्टूडेंट्स को पढ़ाना है और जितने स्टूडेंट को आप पढ़ाओगे उतना आपका पे आउट रहेगा। पढ़ाना आपको घर पे है, वर्क फ्रॉम होम ये जॉब होने वाली है। तो अब इस जॉब को थोड़ा सा ज़्यादा डिटेल में समझते हैं कि क्या आपके सब्जेक्ट रहेंगे, किस प्रोफाइल पे आपको पढ़ाना रहेगा, किस टाइप के स्टूडेंट रहेंगे, कितना पे आउट होगा और क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं अगर आप इस जॉब को ज्वाइन करते हैं। तो विदाउट वेस्टेज ऑफ टाइम चलिए वीडियो को करते हैं लाइक और इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों हम आ चुके हैं कंपनी की ऑफिशियली वेबसाइट पे। टॉप ऑफ द पार्ट पे ही लिखा है बिकम एन एक्सपर्ट। तो ये बिकम एन एक्सपर्ट का मतलब है आप जिस सब्जेक्ट में पढ़ा रहे हैं उसमें आप एक्सपर्ट बन सकते हो और आपकी जो प्रोफाइल है वो सब्जेक्ट एक्सपर्ट की रहेगी। यहाँ पे मैं क्लियरली बता दूं कोई फिक्स इनकम नहीं है। ये work from home part time freelancer job है, तो जितना काम उतनी कमाई। फॉर एग्जाम्पल आपके पास 20 कैंडिडेट हैं और आप 2 घंटे या तीन, तीन घंटे पढ़ा रहे हैं तो आपकी अप्रॉक्सीमेटली 40 से 45 हज़ार अर्निंग रहेगी। वहीं पे नंबर ऑफ कैंडिडेट 2-3 है और आप सिर्फ 1 घंटा पढ़ा रहे हैं तो वो 7 से 8 हज़ार हो जाएगी। तो यहाँ पे कितना आप काम कर रहे हैं उस पर डिपेंड कर रहा है कि आप कितना कमा रहे हैं। तो यहाँ पे कोई फिक्स सैलरी पार्ट नहीं है। अगर मैं बताऊँ आपसे लोग कितना कमाते हैं तो यस एक एक लाख रुपए तक लोग कमाते हैं जो फुल टाइम डेडिकेटली यहाँ पे काम करते हैं। बस टोटली डिपेंड ऑन यू. तो यहाँ पे सबसे पहले चलते हैं कि आप इस कंपनी को जिसका नेम Chegg है इसको क्यों ज्वाइन करोगे, तो क्या-क्या बेनिफिट्स आपको मिल रहे हैं। तो सबसे पहला है आपका हैसल फ्री। यहाँ पे आपको कोई भी एक बॉस या ओनर नहीं मिल रहा है जो आपके ऊपर खड़ा रहेगा और आपको बोलेगा 9 से 5 जॉब करो, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। जब भी आप कंफर्टेबल, आप उसी कंफर्टेबल के अकॉर्डिंग अपने जो टाइम शेड्यूल है उसको करवा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इवनिंग में कंफर्टेबल हूँ तो आप यहाँ पे बता दीजिए इवनिंग, और जो भी स्टूडेंट इवनिंग में आपसे पढ़ना चाहता है वो आपसे कनेक्ट कर लेगा। It's quite simple. तो यहाँ पे आप काम कर सकते हैं according to your schedule hours. Secondly आता है नॉलेज।
जब कभी हम लोगों को पढ़ाते हैं तो हमारी नॉलेज भी इन्हेंस होती है, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें हम रिपीट करते हैं, काफ़ी सारी न्यू चीज़ें भी ऐड ऑन होती है। तो one of my favourite job भी है, क्योंकि यहाँ पे आपका करियर भी बिल्ड होता है, आपकी अर्निंग भी आती है। देन है आपका pay out. One of the best part क्या है कि यहाँ पे आपको पर क्वेश्चन पे आउट मिलने वाला है। जैसे कि किसी ने यहाँ पे कोई डाउट पूछा और आपने उस डाउट का सॉल्यूशन दिया और जैसे उसका सॉल्यूशन कंप्लीट हुआ आपके अकाउंट में अमाउंट क्रेडिट हो जाएगा। अब एक एक डाउट पाँच दस बीस पचास रुपये नहीं होंगे, वो आपका वीकली और मंथली बेसिस पे रहेगा। और यहाँ पे क्लियरली लिखा है earn up to one lakh rupees a month, तो आप एक लाख रुपये महीने तक भी कमा सकते हैं और काफ़ी लोग कमाते भी हैं, पर ये टोटली डिपेंड करेगा आप कितने आवर्स यहाँ पे दे रहे हैं। देन आफ्टर है आपका मीटअप। तो यहाँ पे अगर आप चाहते हैं कि आपको ऑफिस एनवायरनमेंट मिले तो आप मीटअप भी कर सकते हैं, आपके सीनियर मैनेजर से भी मीटअप कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है वर्क फ्रॉम होम है तो आपका डिस्कशन पार्ट नहीं रहेगा, वो सब चीज़ें यहाँ पे पॉसिबल है। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलने वाले हैं और ये बेनिफिट्स लेने के लिए आपको चार स्टेप को फॉलो करना है। सबसे पहले तो साइन अप करना है, साइन अप पे अपनी रजिस्ट्रेशन डिटेल देनी है। सेकेंडली आपको ऑनलाइन स्क्रीनिंग रहेगी। ऑनलाइन स्क्रीनिंग मतलब आप मान लीजिए असेसमेंट पार्ट आपका रहेगा, जिसके अंदर आपको सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग और गाइडलाइंस भी बताई जाएंगी टेस्ट की। देन आपका वेरिफिकेशन रहेगा एंड लास्ट वन स्टार्ट हो जाएगा आपकी अर्निंग। तो ये चार स्टेप के अंदर आपको इस कंपनी को ज्वाइन करना है। अब यहाँ पे काफ़ी सारे आपके क्वेश्चन होंगे कि सर अगर हम रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं, कुछ अमाउंट तो पे नहीं करना। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको अपनी जेब से एक सिंगल पैनी भी खर्च नहीं करना। जॉब मिल रही है मतलब आप कमाओगे, काम करोगे, पैसा आपको मिलेगा, आपको पे आउट नहीं करना। देन आफ्टर कौन कौन से सब्जेक्ट आप चूज़ कर सकते हो वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिससे आपको क्लियर हो जाए कि क्या आप इस जॉब के लिए सुटेबल कैंडिडेट हैं या नहीं। तो सबसे पहले आपका आता है बिजनेस। बिजनेस से रिलेटेड जो भी आपकी बैचलर डिग्री है वो सभी रेलिवेंट रहेंगी। देन आफ्टर आपका आता है मैथमेटिक्स। तो अगर आपने बीएससी इन मैथमेटिक्स कर रखा है तो अभी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मतलब ग्रेजुएशन डिग्री की डिमांड है और इस सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग। तो बिजनेस हो गया, मैथमेटिक्स, देन आफ्टर आपका साइंस आता है, देन आफ्टर आपका आता है हेल्थ केयर, मतलब जो एमबीबीएस कैंडिडेट होते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपका आता है इंजीनियरिंग, तो BTech candidate can also apply. तो ऐसा नहीं है कि बीटेक करिए तो आपको कोड ही करना पड़ेगा, अगर कोडिंग स्ट्रॉन्ग नहीं है, सिर्फ आप पढ़ाने में इंटरेस्टेड है तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। उसके बाद आती है आपकी अर्थ साइंस। अर्थ साइंस को हम कह सकते हैं इन्वायरमेंटल साइंस की, जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड होता है, जो कि आपका ग्लोबल गैस हो गई इस रिलेटेड टू दिस. तो ये आप सभी सब्जेक्ट के अंदर यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है जितने भी मेजर सब्जेक्ट की लिस्ट थी वो यहाँ पे कंप्लीट हो रही है। देन आफ्टर आपके फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है जो आप रेगुलरली पूछते रहते हो, तो कंपनी ने ऑलरेडी यहाँ पे सभी वो मेंशन कर दिए हैं, जिसके अंदर थर्ड वन आप जरूर पढ़िएगा, जिसके अंदर लिखा हुआ है कि कौन से सब्जेक्ट के लिए अवेलेबल है और आप अप्लाई कर सकते हो और उसके लिए क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, जो मैंने आपको बताया उसको डिटेल में मेंशन किया गया है। जैसे बिजनेस की प्रोफाइल में अगर आप जाना चाह रहे हो तो आपके पास अकाउंटिंग, मतलब BSc in accounting, BSc in economics, finance, operation management, इसकी बीएससी ऑनर्स या कोई भी डिग्री आपने ली है इन चारों सब्जेक्ट के अंदर, तो आप बिजनेस की टीम में ज्वाइन कर सकते हो। सेम फॉर द इंजीनियरिंग। अब इंजीनियरिंग का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ आपने सीएस या आईटी करी है। अगर आपने यहाँ पे केमिकल इंजीनियरिंग करी है, civil, computer science, CS engineering, electrical and mechanical, पांचों इंजीनियरिंग के जितनी भी स्ट्रीम है उसमें से अगर आपने करी है तो आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हो। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन करी गई है। लास्ट पार्ट में लिखा है कि पैसा कब आपके अकाउंट में क्रेडिट होगा, तो यहाँ पे बताया गया है कि एनईएफटी होगा आपके बैंक में जो 15 तारीख को होगा हर महीने की, और ये 1 से 31 होगा। एग्जाम्पल, 1 से लेके 31 नवंबर तक आपने जो भी कमाया है वो 15 दिसंबर को आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। तो इस तरीके से इन्होंने यहाँ पे पे आउट रखा हुआ है और यहाँ पे बहुत क्लियरली लिखा हुआ है कि वो कोई भी पेमेंट आपकी गूगल, यूपीआई और एयरटेल मनी कैश में नहीं करते, सिर्फ बैंक अकाउंट और एनईएफटी। तो बैंक अकाउंट ज़रूर यहाँ पे ओपन करवाएं क्योंकि आपके अकाउंट में पैसा आएगा सिर्फ बैंक अकाउंट में। तो चलिए यहाँ पे इस जॉब को अप्लाई करने के लिए ईमेल आईडी डाल सकते हैं, आई एक्सेप्ट पर क्लिक कर सकते हैं, सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद आपको और एप्लीकेशन यहाँ पे फॉर्म फिल करना पड़ेगा। तो जल्दी से जाइए इस जॉब को अप्लाई करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है जिस पे आप अपने करियर को बिल्ड करना चाहते हैं। और मैं सचिन चौहान आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट कंटेंट पे। But till then keep learning, keep growing and keep watching JVR.